14 जनवरी2022 मकर संक्रांति है इस दिन। सूर्यदेव धनु राशि को त्याग कर मकर राशि में प्रवेश करेंगे। बहुत शुभ दिन है। सूर्यदेव अपने पुत्र शनिदेव की राशि में आ रहे हैं। ये बहुत सुखद संयोग है। पिता का पुत्र के घर आना तो ये बहुत शुभ संकेत है और इसको सारा सारा संसार एक अद्वितीय घटना के रूप में देखता है। इस दिन दान इत्यादि करने का विधान है, लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा उपटन बता रही हूँ जिसको आप चमत्कारी उपटन मान सकते हैं। रोग हो, रिपु हो, ऋण हो या धन संबंधी संकट हो या किसी भी तरह की बाधा आपके जीवन में व्याप्त है, उस, उन सबसे आपको मुक्ति मिल जाएगी इस उपटन को लगाने से। क्या है उपटन, कैसे बनाना है, सारी प्रक्रिया आज के वीडियो में जानिए। मैं हूं आपकी अपनी डॉक्टर उमाश्री। मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है, आज भी आपका स्वागत करती हूं। कैसे हैं आप लोग, अपने हालचाल बताते रहा करिए, अच्छा लगता है आपके बारे में जानकर। मेरे जो भी सब्सक्राइबर हैं सदा खुशहाल ज़िंदगी बसर करते रहें, मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा उनके लिए यही होती है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार डॉक्टर उमाश्री चैनल पर विजिट करने आए हैं तो आपका मैं स्वागत करती हूँ। इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल बटन दबाइए और ऑल पर क्लिक करिए इसी तरह की बेहतरीन जानकारी पाने के लिए। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। मित्रों, उपटन कई तरह के होते हैं। बेस्ट जो उपटन होता है हल्दी और चंदन का उपटन माना जाता है। ये मांगलिक अवसरों पर लगाया जाता है, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं मकर संक्रांति के अवसर पर लगाए जाने वाला उपटन। इस उपटन को वैसे तो आप कभी भी लगा सकते हैं, लेकिन इसकी शुरुआत अगर आप मकर संक्रांति के दिन से करते हैं और अगर आप कभी भी लगाते हैं तीन चार दिन छोड़कर या कभी भी अक्सर लगा लेते हैं, तो आपकी पॉजिटिव एनर्जी इंक्रीज़ होगी और नेगेटिव एनर्जी आपकी रास, नेगेटिव एनर्जी ख़त्म होगी या उसका रास हो जाएगा या कम हो जाएगी या समाप्त ही हो जाएगी, पूर्ण रूप से समाप्त भी हो जाएगी। लेकिन उस, इसको आपको तीन चार बार लगाना पड़ेगा। एक बार में थोड़ा फ़र्क पड़ता है, लेकिन अगर लगातार आप इसको, इस क्रिया को करते हैं, उपटन को लगाते हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा चमत्कारिक परिणाम देखने को मिलते हैं। ये उपटन मित्रों आपको बनाना है काले तिल से और सफ़ेद तिल से। काला जो तिल होता है और सफ़ेद जो तिल होता है, इसको आपको बराबर मात्रा में मिक्स करके पाउडर बना लेना है और इन तिलों में आपको तिल्ली का तेल ही मिलाना है। ध्यान रखना, तिल्ली का ही तेल ही होना चाहिए, तभी ये वर्क करेगा। इसको एक उपटन के रूप में आप लगा, लगाने के लिए मुल्तानी मिट्टी भी इसमें मिला सकते हैं और किस, कोई भी मिट्टी आप मिला सकते हैं, मतलब वो मिट्टी फेस पैक के रूप में होनी चाहिए।
तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छे परिणाम की प्राप्ति होगी। इसमें चंदन का चूरा भी ऑप्शनल तरीके से आप मिला सकते हैं, हल्दी भी मिला सकते हैं, वो ऑप्शनल है, वो नहीं भी मिलाएंगे तो चलेगा, लेकिन तिल अवश्य ही होने चाहिए। जिन घरों में तिल का प्रयोग खाने पीने में होता है उन उस घरों में बहुत तरक्की होती है और उनकी उन्नति होती है। शनि देव की कृपा उन पर बरसती है और पाप ग्रह उन प्रभावहीन हो जाते हैं इन उपायों से। तो उपटन आप लगाइए और इसको आपको लगा लगाते समय आपको सूर्य और शनि के मंत्र जपने हैं। सूर्य का मंत्र तो ऐसा है, ओम घृणि सूर्याय नमः। और आप आदित्य हृदय स्रोत भी आप पढ़, पुस्तक जो होती है उसको पढ़ सकते हैं। ये फेस पैक आपके चेहरे पे होना चाहिए। आप इसको पूरी बॉडी पे भी लगा सकते हैं, it's up to you. ये बराबर काम करेगा और आपको इसको अवश्य ही लगाना चाहिए। संपूर्ण शरीर पर अगर आपको समय मिलता है तो संपूर्ण शरीर पर भी आप लगाएं, आपको बहुत चमत्कारिक लाभ इस उपटन से मिलेगा। और शनिदेव के मंत्र भी आप जपिए, ओम शम शन शनिये नमः ये जपिए, या ओम प्राम प्रीम प्रम सह शनिश्चराय नमः ये आप जपिए। इसको जपने मात्र से आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा, चमत्कारिक लाभ होगा। और सूर्यदेव का मंत्र जपते हैं तो आपको एक अद्भुत आभा का अनुभव अपने चेहरे पे होने लगेगा। ऐसा अद्भुत ये फेस पैक है। तो ये पैक आप अवश्य लगाइए और अपने जीवन में चमत्कार को स्थान दीजिए, क्योंकि चमत्कार को नमस्कार होता है और ऐसी ही क्रिया हम हमने आज आपको बताई है। तो 14जनवरी2022 मकर संक्रान्ति के दिन आपको ये क्रिया करनी है और ये उपटन आपको लगाना है। और ये उपटन लगाने मात्र से ही आपका चेहरा भी खिलेगा, शरीर भी खिलेगा और आकर्षण आपके अंदर आएगा। और आपका जो नेगेटिव एनर्जी है, क्योंकि नेगेटिव एनर्जी जब समाप्त हो जाती है तो और पॉजिटिव एनर्जी आपके अंदर आती है तो चेहरे का आकर्षण तो बढ़ता ही बढ़ता है। तो आकर्षण का अनुभव आप करेंगे और हर कोई आपको देख के दीवाना हो जाएगा और हर कोई आपकी तारीफ़ करने में संलग्न हो जाएगा। ऐसा आपका व्यक्तित्व निखर के सबके सामने आएगा। तो इस प्रयोग को करिए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करना कि इस प्रयोग को करने से आपको कितना लाभ मिला, कितने समय में आपको लाभ की अनुभूति हुई। तो आज का मैं वीडियो समाप्त करती हूँ। प्यारे मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।